हे गाईज वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में अपने अपडेट किया था परीमहल के लिए हम लोग यहां पे थोड़ी देर रुके थोड़ी बाते की और फिर यहां से निकल गए निशादबाग गार्डन के लिए और यह देखे कि गार्डन बाकी गार्डन की तरह ही बहुत सुन्दर है यह गार्डन भी इतना बड़ा था कि इसे हम पूरी तरह से नहीं देख पाए श्री नगर में सिर्फ गार्डन के लिए आपको दो दिन चाहिए यहां पे चल रहा है हम सभी का फोटो सेशन एक्षली मुबाइल में ब नहीं बना है, फिर भी मैंने कोशिश की है कि मेरे पास जो वीडियोज हैं मैं उनको एडिट करके आप सभी को दिखा पाऊं। हम सभी यहां पर आकर बैठ गए, उस दिन बहुत ज़्यादा गर्मी थी, कश्मीर में सोचा नहीं था कि इतनी गर्मी मिलेगी और एक ही दिन में इतने सारे गार्डन्स को कवर कर पाना तो बहुत मुश्किल था, यहां पर क्रिशा मुझे रील्स बनाना सिखा रही थी पर फिर भी मैं सीख नहीं पाई जरी हो ही दिन हम पाई जब श्री नगर से पहलगाम के लिए निकलने लगे थे तो जाने से पहले मैंने सोचा कि होटल के गार्डन का एक व्यू आपको दिखाते हैं किन्होंने कितने अच्छे से मेंटेन किया हुआ है आप लोग भी कश्मीर घूमने आईए आप लोगों को बहुत पसंद आएगा श्री नगर से निकल गए पहलगाम के लिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए बाई बाई टेक कियर और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए और थेंक्स पर वाचिंग झाल